आप यदि State Bank Of India का IFSC code खोजना चाहते हैं तो आप बहुत ही आसानी तरीके से निकाल सकते हैं। तो IFSC code का इस्तेमाल किस जगह पे किया जाता है और यह कितने डिजिट का होता है और इसे किस तरह से निकाला जाता है, ये सारी जानकारी मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। मैं हूं राजन प्रसाद, स्वागत है आपका Technical Sir Ji YouTube channel में। तो State Bank Of India का IFSC code का इस्तेमाल पैसे भेजने के लिए किया जाता है और यह दिखने में कुछ इस तरीके से रहता है और यह ग्यारह डिजिट का होता है। अब बात कर लेते हैं इसे किस तरह से निकाला जाता है। तो निकालने का जो तरीका है वो तीन तरीके से आप अपने IFSC code को निकाल सकते हैं। तो पहला तरीका, आप अपने स्टेट बैंक के पासबुक का जो पहला पेज है उसको आप खोल लीजिएगा। खोलने के बाद यहाँ पे जो आपका जो नंबर दिया गया है यही आपका IFSC code number है, आप यहाँ पे देख लीजिएगा। दूसरा तरीका, यदि आपके पास चेकबुक है तो चेकबुक में आपको इस जगह पे आपका IFSC code number दिया रहता है। एवं तीसरे तरीके में आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिल जाएगा, तो लिंक पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपको हमारे वेबसाइट पे रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा। तो वहाँ पे आपको 10 सेकंड तक वेट करना होगा। वेट करने के बाद आपको आरबीआई के ऑफिशियल वेबसाइट में रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा। इसकी लिंक आपको स्क्रीन पे दिख रही हो, आप डायरेक्ट इसे टाइप करके विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे आपका बैंक नेम मांग रहा तो आप यहाँ से अपने बैंक नेम सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो मैं यहाँ से स्टेट बैंक को सिलेक्ट कर लेता हूँ। ब्रांच नेम में आप अपने डिस्ट्रिक्ट दे सकते हैं या आप अपने एरिया का नाम दे सकते हैं, या डायरेक्ट आपको यदि ब्रांच नेम पता है तो आप दे सकते हैं, या आप अपने एरिया का पिन कोड दे सकते हैं जिस एरिया में आपका वो बैंक है। तो मैं यहाँ पे पिन कोड ही अभी टाइप कर लेता हूँ क्योंकि पिन कोड बहुत ही आसान रहता है। तो उसके बाद आप गेट बैंक डिटेल्स पे क्लिक कर लीजिएगा। तो यहाँ पे देख लीजिए ये खुल रहा और यहाँ पे हमारे सामने एक बैंक का खुल गया IFSC code. ये देख लीजिए लिलुआ हावड़ा आपको दिख रहा है। तो ये हमारे एरिया का नाम है, हावड़ा डिस्ट्रिक्ट पड़ जाता है। और यहाँ पे देख लीजिए इसका IFSC code इस जगह पे आपको मिल जाएगा। इस IFSC code को वेरीफाई करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना होगा। तो आपको यहाँ पे प्रॉपर एड्रेस मिल जाएगा। तो ये एड्रेस आपके ही एरिए के नज़दीक में होगा, तो आप इसे वेरीफाई कर सकते हैं। तो आप इसी तरीके से SBI का IFSC code को निकाल सकते हैं और आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आशा है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह के वीडियो आप लोगों के लिए लाते रहता हूँ।